मैं धन्यवाद देता हूँ और सबसे पहले मैं अपने प्रेस के साथियों को आपके माद्यम से पूरे देश और प्रदेश वासियों को मैं राम नॉमी की बहुत बहुत बधाई और शुब कामनाई देता हूँ ऐसा तेवहार ऐसे दिन जहां से अच्छी शुरुआत होती है मुझे खुशी इस बात की के आज कॉंग्रिस पार्टी के नेता राहूल गांदी जी और समाजवादी पार्टी की आज हम मिलकर के प्रेस कर रहे हैं पहले चरण का चुनाव तपदेश का होने जा रहा है और जो पश्चिन से हवा चल लई है वो पूरे के पूरे उत्तपदेश और देश के माहौल को बदलने जा रही है आज गाजवाद में बैठे हैं इस बार भारती जन्ता पार्टी को गाजवाद से लेकर के गाजी पुर तक इंडिया गड़बंदन सफाया करने का काम करेगा आज किसान दुखी है तमाम जो वादे किये थे भारती जन्ता पार्टी की हर बात जूटी निकली उनके वादे जूटे ना किसान की आईदो गुनी हुई ना नौजमान को नौकी रोजगार मिला और जो सपने दिखाये थे नैतिक्ता का बुलबला था वो भी तूड़ गया eternal bond ने इनका बेंड बजा दिया भारती जन्ता पार्टी सभी भष्थाचारियों का गोदाम बन गई ना किवल भष्थाचारियों को ले रहे हैं वेकर भष्थाचारियों ने जो कमाया है उसको भी अपने साथ रखने जहां उत्त प्रदेश देश का सबसे बड़ा प्रदेश है डवल इंजन की सरकार में जो दावा करते रहे डवल इंजन उनकी होर्डिंग देखिए आप कि अब डवल वहां पर नहीं दिखाए देते हैं अकेले दिखाई दे रहे हैं इनके प्रत्यासी होर्डिंग से गाइब हैं और चुनाओं के बाद होर्डिंग पर जो अकेले हैं वो भी गाइब हो जाएंगे और सफाया होने जा रहा है इनका एक ही नारा है जूट बोलने का और लूटने का लूट और जूट भारती जिन्ता पार्टी की पहचान बन गई है पेपर लीक कितने हुए हैं एक दो होते तो ठीक था लेकिन दस पेपर लीक हुए और मैंने कई मोखों पर वो बात बताई कि अगर एक परिवार के हम केबल तीन सदस्यों को मालने जिस व्यक्तिन है परिच्छा लिखने की तैयारी की जो परिच्छा नहीं दे पाया पेपर लीक के खारण और उसके मावाब को होगर हम जोडने तो ऐसे साथ लाग नौजवान है साथ लाग नौजवानों का भविश अंदकार में डाल दिया और अगर साथ लाग का गुड़ा करें हम तीन से एक करोड असी लाग और एक करोड असी लाग को अगर हम डिवाइड करनें असी लोग समाँ से तो भारजी जनता पार्टी का दो लाग पच्चिस जार बोट हर लोग समा में कम हुआ है इसलिए एक भी बोट बठ न पाए जहां हमें मद्दान करना है वहीं मद्दान के दिन हमें साथधान भी रहना है अगर हम साथधान रहकर के मद्दान करेंगे और अपने बूट की चौकीदारी करेंगे तो भारजी जनता पार्टी का सफाया होगा आने वाले चुनाओं में ये देश का चुनाओ है देश की जनता बदलाब चाती है और बदलाब की हवा पश्चिन से उत्तपदेश से चल लई है और मुझे पूरा उम्मीद है आने वाले समय में इंडिया गढ़वन्न और नई सरकार देश में दिखाई देगी शुक्रिया अखिलेश जी राहुल जी नमस्कार राम नोमी की आप सब को देश को बहुत बहुत शुब कामना है ये चुनाओ विचारधारा का चुनाओ है एक तरफ RSS और BJP जो सम्विधान है लोक्तांत्रिक सिस्टम है उसको खतम करने की कोशिश कर रही है और दूसरी तरफ इंडिया कटपंदन कॉंग्रिस पार्टी सम्विधान को लोक्तांत्र को डिफेंड करने की कोशिश कर रही है उसकी रक्षा कर रही है चुनाओ में दो तीन बड़े मुद्बे हैं सबसे बड़ा बेरोजगारी दूसरे नमबर पर महंगाई भागीदारी मगर बीजेपी 24 घंटा डिस्ट्रैक्शन करने में लगी रहती है कभी प्रधान मंत्री समुद्दर के नीचे चले जाते हैं कभी आस्मान में सी प्लेन पे चले जाते हैं मगर जो मुद्दे हैं उनके बारे में ना प्रधान मंत्री ना बीजेपी बात करती है कुछ दिन पहले प्रधान मंत्री ने एनाए को बहुत लंबा इंटर्व्यू दिया स्क्रिप्टिट था मगर फ्लॉप्ट शो था प्रधान मंत्री जी ने उसमें इलेक्टरल बॉंड्स समझाने की कोशिश की प्रधान मंत्री जी कहते हैं कि इलेक्टरल बॉंड्स का सिस्टम ट्रांस्पेरंसी के लिए लाया गया राजनेती को साफ करने के लिए लाया गया अगर ये सच है तो उस सिस्टम को सुप्रीम कौर्ट ने रद क्यों किया और दूसरी बात अगर आप ट्रांस्पेरन्सी लाना चाहते थे तो जिन लोगों ने आपको पैसा दिया बीजेपी को पैसा दिया हजारों करोर रुपए दिये उनका नाम आपने क्यों छुपाया था और जिन तारीकों पे उन्होंने आपको पैसा दिया उसको आपने क्यों छुपाया था पता लगता है हजारों करोर रुपए का कांट्राक्ट किसी कंपनी को मिलता है उसके एकदम बाद वो company BJP को पैसा देती है CBI की inquiry होती है ED की inquiry होती है किसी company पर शुरू होती है उसके 10-15 दिन बाद company क्रोनों उपए BJP को देती है और फिर CBI की inquiry ED की inquiry बंद हो जाती है सड़क पे इसको extortion कहते है extortion कहते हैं सड़क पे तो ये जो है electoral bond का जो scheme है ये दुनिया का सबसे बड़ा extortion का scheme है हिंडुस्तान के सारे के सारे businessmen इस बात को समझते हैं जानते हैं और प्रधान मंत्री जितनी भी सफाई देना चाहें कोई फरक नहीं पढ़ने वाला है क्योंकि पूरा देश जानता है कि प्रधान मंत्री भ्रष्ट चार के champion है धन्यवाद शुक्रिया रावल जी अच्छा एक और बात आपने जहराम जी आपने कहा कि जो भी आपको questions पूछने हैं आप पूछेंगे और ये open ended press conference है पर इसमें एक और बात मुझे पहले ही दो तीन बीजेपी वाले questions पता लग जाते हैं तो वो तो guarantee पूछे जाएंगे तो उनके लिए मैं त्यार हूँ आजकल guarantee का दबाना है रावल पहला सवाल महिकार सिर्टी हिंदुस्तान हिंदी डेलिस माइक दीजेगा रावल जी स्वागत दो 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 देता है जबकि आज को चार्ज का पहला दरो सबाब दोने वाला है आपने मेरे मित्रों को थोड़ा सा कस्वत करा दी वो दिल्ली से यहाँ हैं आपने गाजियाबाद में क्यों PC की यूपी दिल्ली छोड़के गाजियाबाद में PC हो रही है दूसरा सवाल यह है राहुल जी से की लोग तो गुजराच छोड़कर PM बनने के लिए बना रहे साते हैं आप बाइनाइट चले गए तो क्या अमेठी या यह बीजेपी वाला क्वेस्चन है पहले ओपनिंग बॉल ओपनिंग बॉल बीजेपी क्वेस्चन वेरी गुड शावाच देखिए अमेठी की बात कॉंग्रेशन का दिस्जन है जो भी मुझे ओर्डर मिलेगा मैं वो करूँगा CEC मीटिंग हमारे हमारी पार्टी में CEC मीटिंग में यह डिसिजन लिये जाते है बट पहला बीजेपी का क्वेस्चन गुड क्वेस्चन थैंक यू अमर उजाला से निशा आप ठोड़ा शान्त हो जाएए यहाँ प्लीज बाद बाद स्वागत है मेरा सवाल आपके यह है कि यूपी में ना केवल यूपी में बलके पूरे देश में इस पार कॉंग्रेस ने अपने बहुत कम प्रट्यासी दोसों अर्शाथ अभी तक सामने आये हैं और यूपी में तो 80 सीटों के मुकाबले केवल 17 सीट है ऐसा क्यों क्या ऐसा मान के चल देंगे कॉंग्रेस की आप कमजोर चल रहे हैं या यूपी में कमजोर है कॉंग्रेस इसलिए चपा या आपके गठबंदन बाके सही होगी पार्टी सीट नहीं देना चाहरी हैं नई हमने डिसिजिजन लिया है कि इंडिया गठबंदन चुनाव लड़ेगा और हमने सीट शेरिंग की है और ओपन माइनड़ तरीके से दिल खोल के हमने सीट शेरिंग की है हम चाहते हैं कि थोड़ी सी हम फ्लेक्सिबिलिटी दिखाएं और open-minded तरीके से हम चुनाव लड़ें, इसलिए हमने space अपने partners को दिये है, पिर इसका कोई कमजोरी का मतलब नहीं है. PTI Cyanwar? राहुल जी, मेरा सवाल आप से है, कि पिछले बार जो आप दोनों लोगों का गड़ बंधन था, वो सफल नहीं हो सका है उत्तर प्रदेश में. एक बार फिर आप लोग साथ आये हैं, और प्रधान मंतरी ने पिछली दिनों कहा कि ये दो लड़कों की flop film है, जो इस बार भी flop होगी. तो आगे आप क्या उमीद कर रहा हैं इस गड़ बंधन से, उत्तर प्रदेश में कितनी सभलता मिलेगी और कितनी सीटों की उमीद है इस बार आप लोगों को देखें, मैं सीट का प्रेडिक्शन तो नहीं करता हूं, जेनरल बात कह सकता हूं, कि BJP को मुझे लग र था 15-20 दिन पहले कि 180 से 180 तक जाएंगे, अब मुझे लग रहा है 150 तक जाएंगे, हर स्टेट में हमें रिपोर्ट मिल रही है कि हमारा चुनाओ इंप्रूव कर रहा है और अंडर करंट है, जहां तक गड़ बंधन की बात है, यूपी गड़ बंधन की बात है, बड़ा पा परमंस होगा हमारा उत्तर प्रदेश में, जैनी जागरन से अधिती त्रिपाटी, आप दोनों का बहुत-बहुत स्वागत है, मेरा प्रश्न यह कि उत्तर प्रदेश में एंडिय कड़ बंधन को रोकने के लिए आपकी क्या रणनी थी आप दोनों की, उत्तर प्रदेश मे नैशनल लेवल पे मैं आपको अपना हमारा फाउंडेशन बता देता हूँ, और वो ही आइडियाज हम उत्तर प्रदेश में भी चलाएंगे, देखिए, पिछले दस सालों में, नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी करके, गलत GST लागू करके, और जो बड़े बड़े अर जी हैं, उन्हों का सपोर्ट करके, जो रोजगार पैदा करने का सिस्टम था, उसको उन्होंने कम्पेश्ट कर दिया है, तो सबसे पहला काम, जो रोजगार हिंदुस्तान के यवाओं को मिलना चाहिए, उसको एक बार फिर स्टेंथन करने का है, उसके लिए हमने अपने मैनेफेस्टों में दो-तीन आइडियाज दिये हैं, एक आइडिया रेवलूशनरी आइडिया है, राइट टू अप्रेंटिशप, तो जो अमीर घर के बचे होते हैं, वो अप्रेंटिशप करते हैं, ट्रेनिंग मिलती है, पेड ट्रेनिंग होती है, तो हमने के उत्तरप्रदेश के सब ग्रैजुएट्स को डिप्रोमा होल्डर्स को हम अप्रेंटिशिप का अधिकार देंगे जो भी अप्रेंटिशिप करना चाहेगा उसको प्राइवेट सेक्टर में पब्लिक सेक्टर में सरकार में अधिकार मिलेगा अप्रेंटिशिप का अधिकार मिलेगा ट्रेनिंग होगी और एक लाक रुपए साल का आठ हजार पांच सो रुपए महीने का उस युवा के बैंक अकाउंट में हम डालेंगे और ये कुरोनों युवाओं के लिए हम अधिकार दे रहे हैं इससे एक ट्रेन्ड मैन पाउर क्यार होगा प्राइवेट कंपनी इसको भी इसका फाइदा होगा सरकार को भी इसका फाइदा होगा और एक प्रकार से युवाओं के लिए ये एक जॉब मार्किट में एंट्री का सिस्टम हो जाएगा दूसरी चीज तीन लाक तीस लाक सरकारी रोजगार हैं जो नरेंदर मोधी भर नहीं रहे हैं वो वेकटीज हम युवाओं को देने जा रहे हैं पेपर लीक के बात हुई है उसके लिए हमने एक हम कानून बनाएंगे उसको हम खटम कर देंगे तो ये बात हुई युवाओं की एक और हमारा आइडिया ख्रांतिकारी आइडिया और ये उत्तरपदेश की महिलाओं को बहुत फाइदा में लगाए इसके हर गरीब परिवार की हम लिस्ट बनाएंगे और हर परिवार हर गरीब परिवार में से हम एक महिला को चुलेंगे और उसके बैंक अकाउंट में महिने के 8500 रुपे साल के एक लाक रुपे सरकार हर महिने बैंक अकाउंट में डालने जा रही है किसानों की बात किसान सिरफ दो चीज़े मांग रहा है नरेंदर मोदी से दस साल मांगा हमें सही दाम दिलवा दीजिए और जैसे आपने 16 लाक करोड रुपे मतलब 24 साल का मनरेगा आपने अदानी जैसे लोगों का माव किया वैसा ही आप हमारा भी माव करतीजिए और नरेंदर मोदी मना करते हैं उनको फाइरिंग करवा देते हैं उनको डरा देते हैं तो हमने लीगल MSP की करने ने ले लिया है हिंदुस्तान में पहली बार लीगली गैरंटीड MSP होगी और हम उनका किसानों का करदा माव करने जा रहे हैं यही मेन मुद्धे हैं चुनाओं में बीजेपी का मैनेफेस्टो देखेंगे तो उसका जो फाउंडेशन है दो चीज़े हैं एक की वो शायद दस पंदरा साल बाद ओलिम्पिक जेम्स इंडिया लाएंगे और दूसरा एक या दो वियक्तियों को वो चान्द पर पहुचा देंगे तो यह बेसिकली चुनाओ चल रहा है शुक्रिया राहुल जी अगले तीन-चार सवाल आप अखिलेश जी से पूछेगा एनाई से शालिनी पहला सवाल राहुल जी वाल है मेरा वो यह है जाज़ उसमें बोला कि ऐसा कौन सा जादू है कि एक जटके में गरीबी मिटा सकते है मैं जानना चाहता हूँ ऐसा कौन सा जादू है कि एक जटके में गरीबी मिटाई जा सकती है तो यह मेरा सवाल दोनों से है नि दोनों से है मैं धन्यवाद देता हूँ आप लोगों ने सवाल पूछे हाला कि कुछ सवाल आपने राहूल जी से पूछे थे एंडिये को पीडिये हराएगा एंडिये को पीडिये हराने जा रहा है एंडिये को पीडिये हराने जा रहा है और जहां तक सवाल परिवारबाद की बात है आज नवरात है आज शुब दिन है भारती जन्ता पार्टी के लोग संकल्प लें कि ना किसी परिवार वाले को ठिकेट देंगे और ना किसी परिवार वाले से बोट मांगेंगे और गाजे बाद में कारकम इसलिये किया है क्योंकि हम दोनों लोगों ने संकल्प लिया है वो तो इंडिया गडवन्दन का नाम भी ठीक से नहीं ले पाते हैं आई एंडिया यह तो इंडिया होता है इंडियी कब से हो गया यहां से सफाया होगा गाजीपूर तक जो चौदे में आए थे वो चौविस में चले जाएंगे और यूपी वाले स्वागत भी अच्छा करते हैं और इस बार तो ढोल, नगाडा और सब कुछ की तेयारी है इस बार बिदाई भी बहुत शांदार होने जारी है और टाइम्स ना भारत रंजीता अखिलेश जी से तो आपने आपने जो गरीबी को एक जटके में मिटाने की बात की लेकि ये कोई नहीं कह रहा है कि गरीबी को एक जटके में मिटाए जाएगा हम ये कह रहे हैं कि गरीबी को गहरी चोट कोचाई जा सकती है और तरीके मैंने आपको बताए है नरेंदर मोदी जी ने पूरा का पूरा फोकस बाइस लोगों पे किया है आज की सच्चाई है कि बाइस लोगों के पास उतना धन है जितना सत्तर करोड़ लोगों के पास है गरीबी का ये भी कारण है कि नरेंदर मोदी जी ने सारा का सारा धन कॉंसेंट्रेट कर दिया है बीस पच्चिस लोगों को पकड़ा दिया है मैं जाती जनगाना की बात कर रहा हूँ और मैंने ये बात बहुत बार उठाई है भागीदारी की बात होती है हिंदुस्तान के किसी भी इंस्टिटूशन में आपको ना पिछ्रेवर के लोग मिलेंगे ना दलित मिलेंगे ना आदिवासी मिलेंगे ना गरीब जेनरल कास्ट के लोग मिलेंगे मैंने मीडिया के बारे में बात उठाई मीडिया में आपको बड़े-बड़े आंकर्स दिखते हैं आपको मीडिया की कंपनीज के मालिक की लिस्ट निकालिए आपको दिख जाएगा कि उधर ना एक पिछरा मिलेगा ना एक दलित मिलेगा ना एक आदिवासी मिलेगा तो हम करांतिकारी काम करने जा रहे हैं जाती जनगरना, महिलाओं को, गरीब महिलाओं को एक लाक रुपए युवाओं को अप्रेंटिशिप का कानून, अप्रेंटिशिप का अधिकार उनके बैंक अकाउंट में एक लाक रुपए किसानों को MSP तो ये सब गरीबों को पैसे देने के तरीके हैं नरेंदर मोदी जी ने पिछले दस साल में गरीबों को कुछ नहीं दिया तो ये हम करने जा रहे हैं